नमस्कार, मैं हूँ रोमिता तिवारी। कोरोना, ये नाम सुनते ही शरीर में सिरहन दौड़ जाती है, मन में अजीब सा ख्याल आने लगता है, डर से दिल कांपने लगता है। और जिस तेजी से कोरोना दुनिया में फैल रहा है वो खतरे की घंटी है। इसकी जद में आ चुका हमारा देश भी अब उस दहशत को महसूस कर रहा है जो चीन और इटली जैसे देश झेल रहे हैं। आखिर क्यों कोरोना महामारी का रूप अख्तियार कर गया है? आखिर इंसान से कहाँ भूल हो गई है और अब इससे बचने के लिए हमें क्या करना है? ये वो तमाम सवाल हैं जिनका जवाब देश की जनता जानना चाहती है। इन्हीं सवालों के जवाब ढूंढने की आज हम इस खास पेशकश के जरिए कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बंसल न्यूज की खास पेशकश, कोरोना को करो लॉक। कोरोना वायरस के कहर से दुनिया के अधिकांश देश बेहाल हैं। धरती का शायद ही कोई ऐसा कोना बचा हो जहां इस जानलेवा वायरस ने दस्तक ना दी हो। यूरोप में जहां पर हालत काफी खराब है, वहीं भारत में भी इस वायरस ने कई राज्यों में जनजीवन ठप कर दिया है। इंटरनेट हो या पान की दुकान, शहर हो या गांव, हर जगह कोरोना वायरस की चर्चा हो रही है। दुनिया में लाखों लोग इससे संक्रमित हैं, हजारों की जानें जा चुकी हैं और ये आंकड़ा अब लगातार बढ़ रहा है।
सावधानी ही है कोरोना का बचाव। अफवाहों पर ध्यान देने से बचने की सलाह। दुनिया को फिलहाल वैक्सीन का इंतजार। कोरोना से मचा है पूरी दुनिया में कोहराम। कोरोना पूरी दुनिया में कहर बनकर टूट रहा है। कोरोना संक्रमित लोग असमय ही काल के गाल में समाते जा रहे हैं। चीन के वुहान शहर से शुरू हुई ये महामारी दुनिया के करीब 150 देशों को अपनी चपेट में ले चुकी है। हिंदुस्तान में भी कोरोना ने करामात दिखाना शुरू कर दिया है। संक्रमित लोगों का आंकड़ा 300 के पार पहुंच गया है।
Now, when you're saying it's spreading, yes, this is what we expected, and that's what is worrying us even more, mm-hmm. that if it keeps going like this, we will have a major problem on our hands because we don't, we have very limited resources also. We don't have that kind of resources that we can put hundreds and billions of dollars into relief packages and all that. So there's a major concern.
केंद्र और प्रदेश सरकारें कोरोना के बढ़ते आंकड़ों को लेकर चिंतित है। इससे लड़ने के लिए हर संभव उपाय किए जा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कोरोना को लेकर सभी प्रदेशों के मुख्यमंत्रियों और स्वास्थ्य मंत्रियों से चर्चा कर चुके हैं। देश की जनता को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने रविवार 22 मार्च को जनता कर्फ्यू का ऐलान किया है। वहीं मध्य प्रदेश के राज्यपाल लालजी टंडन और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी कोरोना से बचाव का संदेश दिया है।
22 मार्च रविवार को सुबह सात बजे से रात नौ बजे तक सभी देशवासियों को जनता कर्फ्यू का पालन करना है। इस जनता कर्फ्यू के दरमियान कोई भी नागरिक घरों से बाहर न निकले, न सड़क पे जाए, न मोहल्ले में या सोसाइटी में इकट्ठे हो, अपने घरों में ही रहें। हाँ, जो आवश्यक सेवाओं से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा।
कि दुनिया में अभी तक भारत ही एक ऐसा देश है कि जिससे इसको फैलने से रोकने में पूरी सफलता प्राप्त की थी। जो कदम उठाए जा रहे हैं कि विदेशों से आने वाला सामान, उनसे उन देशों में जाना, वहाँ के लोग जो आ रहे हैं उनका परीक्षण, उन्हें डिस्करेज करना चाहिए, क्योंकि वो जो आता है वो उनमें किसी न किसी में ये वायरल उस देश से लेके आता है और ये इतनी तेजी से फैल जाता है।
राज्य में कोरोना वायरस से उपचार की माकूल व्यवस्था है और इससे डरने या चिंतित होने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन अब हमें ज़्यादा सतर्क रहना होगा और लापरवाही से बचना होगा।
मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कोरोना के पांव पसारने के बाद सड़कों पर लोग कम नजर आ रहे हैं। भोपाल एम्स में भी जांच की व्यवस्था की गई है। एम्स में डॉक्टरों की टास्क फोर्स टीम तैयार की गई है। कोरोना को लेकर तरह-तरह की खबरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। इन खबरों के चलते कई बार पैनिक सिचुएशन बनती है, जैसे बाजार में मास्क और सैनिटाइजर का न मिलना। जबकि एम्स के डायरेक्टर प्रोफेसर सरमन सिंह के मुताबिक आम आदमी सिर्फ साबुन से हाथ धोकर संक्रमण को रोक सकता है।
पब्लिक में ये इस चीज़ की ये अवेयरनेस की बहुत ज़रूरत है कि ये जो चीज़ें उनको ज़रूरत नहीं है और केवल आम आदमी को केवल साबुन से हाथ धोने हैं और कुछ नहीं करना, उनको कुछ भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अपने घर में रहें, डिस्टेंस मेंटेन करें कम से कम तीन फीट की, that is more than one metre की, एक दूसरे से भीड़ वाले इलाके में नहीं जाएं। वो सबसे अच्छा उपाय है। कुछ भी मास्क लगाने की किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं।
कोरोना जिस तरह से महामारी की तरह फैल रहा है, अभी तक दुनिया का कोई भी देश इससे लड़ने वाली वैक्सीन नहीं बना पाया है। ऐसे में फिलहाल सावधानी ही सबसे बड़ा बचाव है। सबसे खास बात जिस पर ध्यान देने की जरूरत है वो ये कि संक्रमण से मरने वालों से ज्यादा संख्या बचने वालों की है। इसके साथ ही सोशल मीडिया में फैल रही अफवाहों को नजरअंदाज करके हम गलत जानकारियां आगे बढ़ाने से रोक सकते हैं। जब तक दवा नहीं मिल जाती तब तक कोरोना से सुरक्षा ही सबसे बड़ा उपाय है। Bureau report, Bansal news.
तो इस रिपोर्ट को देखने के बाद आप इतना समझ गए होंगे कि सावधानियां बरतना हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है, लक्षणों को समझना ज़रूरी है और तभी हम अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं। और ऐसे में आपको डॉक्टर्स के एडवाइस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, उन सारे कन्फ्यूजन्स को दूर करने की ज़रूरत है जो इस वायरस से जुड़े हुए हैं। और आज कोरोना की एबीसी हम इस खास कार्यक्रम में आपको समझाने जा रहे हैं और सब कुछ बताने जा रहे हैं कोरोना वायरस के बारे में। कोरोना की रोकथाम और उसके लक्षणों पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं तीन खास मेहमान। भोपाल से हमारे साथ जुड़ रहे हैं doctor Ashwini Malhotra, chest physician है बंसल हॉस्पिटल में। हमारे साथ जुड़े हुए हैं सत्यकांत त्रिवेदी जो कि मनोचिकित्सक हैं। वहीं हमारे साथ रायपुर से जुड़ रहे हैं डॉक्टर गिरीश अग्रवाल। आप तीनों का ही बहुत स्वागत है बंसल न्यूज पर। सबसे पहले डॉक्टर मल्होत्रा, मैं आपसे ये समझना चाहूंगी कि कोरोना वायरस जो कि एक महामारी घोषित हो चुकी है, सबसे पहले हमें ये समझाइए कि ये कोरोना वायरस आखिर क्या है, क्या ये वायरस है जो अन्य वायरसेस से अलग है और कितना इससे डरने की ज़रूरत है?
कोरोना वायरस एक रूटीन वायरस की तरह ही है। मैं इन चीज़ों को इसलिए आपको समझाना चाहता हूँ क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट है कि इससे हमें डरना नहीं है, इसके बारे में समझना है। एक रूटीन वायरल इन्फेक्शन जो कि पहले भी हो रहे थे, आज भी एग्जैक्टली वैसा ही एक वायरल इन्फेक्शन है ये। इसका प्रेजेंटेशन भी वैसा ही है जैसे पहले के वायरल इन्फेक्शंस का होता था। ऐसा नहीं है कि लाइफ में, ज़िंदगी में पहली बार कोई वायरल इन्फेक्शन इस सोसाइटी में आया है और इतना स्ट्रेस और इतना पैनिक हो गया है। वायरल इन्फेक्शंस पहले भी थे, ये भी वायरस का ही एक इन्फेक्शन है। कोरोना वायरस के छः स्ट्रेन ऑलरेडी मार्केट सोसाइटी में थे, ये सेवेंथ स्ट्रेन है, म्यूटेटेड स्ट्रेन है, एक नया टाइप का स्ट्रेन है। इन्फेक्शन की सिवियरिटी थोड़ी सी डिफरेंट है पुराने वायरसेस से। जो रूटीन वायरसेस जैसा इन्फेक्शन कॉज करते थे, ये भी वही करता है। पहले के वायरल इन्फेक्शंस में भी कभी बार कॉम्प्लिकेशंस होते थे जो कि इसमें भी हमें देखने को मिल रहे हैं। सो, ये एक वायरल इन्फेक्शन है जो कि कोई नई चीज़ नहीं है जो कि पहली बार आई है। ये एक म्यूटेटेड स्ट्रेन है ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एक वायरल इन्फेक्शन का, और इसका प्रेजेंटेशन ठीक वैसा ही है जैसे पुराने रूटीन वायरल इन्फेक्शंस का प्रेजेंटेशन होता था।
बिल्कुल, तो ये कोरोना वायरस के बारे में आपने बहुत संक्षिप्त में बताया है कि आखिर ये वायरस कैसा है और ये वायरस ऐसा जो वायरस फैमिली से ही आया है, इसके अलग-अलग लक्षण हैं जिनके बारे में हम आगे डिस्कस अभी करने वाले हैं कि कैसे आप लक्षणों को समझ के इससे सावधानियां बरत सकते हैं। डॉक्टर सत्यकांत, ये बताइए कि इस वक्त जो स्थिति है हमारे आसपास, हर कोई डरा हुआ है और एकदम पैनिक स्थिति है अभी कि जैसे ही आप किसी से हाथ मिलाने जाएंगे या उसके पास जाएंगे तो वो एक दूरी मेंटेन करते हुए आपको दिखाई देगा। ये एक अभी मेंटल स्थिति लोगों की है, इसके बारे में मुझे बताइए कि क्या इस वक्त लोगों की मानसिकता और कैसे वो इससे बाहर निकल सकते हैं, क्योंकि एक डर का माहौल आसपास हम देख रहे हैं।
देखिए, किसी भी डर से जो निजात पाने का सबसे बेहतर तरीका होता है उसके बारे में वैज्ञानिक ज्ञान प्राप्त करना।
हम्म। जी।
लोग क्या हो रहा है कि सोशल मीडिया में वायरल हो रहे मैसेजेस को पढ़ रहे हैं, डिफरेंट फेसबुक में डेटास कुछ गलत आ रहे हैं कि इतने लोगों की मौत हो गई, और सनसनीखेज खबरें जो आ रही हैं वो कहीं ना कहीं पैनिक का भाव क्रिएट करती हैं।
हम्म।
और जिस तरीके से सोशल मीडिया क्रांति का ये युग हम मैं कह सकता हूँ, तो जो सूचनाएं हैं वो बहुत तेज़ी से ट्रांसफ़र होती हैं और कई बार कुछ ऐसे चित्र शेयर किए जाते हैं जो काफ़ी भयावह होते हैं और हो सकता है वो उस बीमारी को हो ही ना, और सनसनीखेज जब मिलता है तो ये पैनिक का रूप ले लेता है। महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर हमें इस पैनिक से निकलना है तो उसका एक ही इलाज है कि हम जो इन्फॉर्मेशन लें वो बहुत ही अधिकृत जगहों से लें। जैसे विश्व स्वास्थ्य संगठन की वेबसाइट है, वहाँ से आप जानकारी लें, उसके बारे में पूरी डिटेल हासिल करें। आप, आपके जो डॉक्टर हैं जिनसे आप मिल सकते हैं उनसे आप जानकारी हासिल करें। और जो स्वास्थ्य विभाग गैजेट्स निकाल रहा है उसको पढ़ करके ही हम उसके बारे में सही जानकारी ले पाते हैं। जब सही जानकारी व्यक्ति के मन में आती है तो वही कन्वे करता है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि मुझे कोई मिस इन्फॉर्मेशन मिली, मैंने दस लोगों को और बताई, और समस्या वहाँ पे बढ़ जाती है कि अगर घर के आप मुखिया हैं या आपकी अपनी सोसाइटी में कुछ हैं मुखिया या किसी भी पोस्ट को बिलोंग करते हैं, तो आपकी कही हुई बात को बड़े लोग गंभीरता से लेते हैं। इसलिए क्या नहीं कहना है मास में, ये बेहद इंपॉर्टेंट होता है रोमिता। तो मेरी सबसे अपील है बंसल न्यूज़ के माध्यम से कि जो इन्फॉर्मेशन है वो बिल्कुल करेक्ट गेन करें। जैसे ही आप उसको गेन करेंगे तो आपको आपका पैनिक काफ़ी कम हो जाएगा।
बिल्कुल, बहुत सटीक बात। और जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कहा था कि अभी अफवाहों पर ध्यान देने की बिल्कुल आपको ज़रूरत नहीं है, इसलिए सटीक अगर आपके पास जानकारी है तो आप इस बीमारी से अपने आप को इन्फेक्शन होने से बचा सकते हैं। और इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपके पास वो करेक्ट इन्फॉर्मेशन हो, जिस तरह से यहाँ पर Dr Satyakant Trivedi ने भी बताया कि आप ऑफिशियली जो वेबसाइट्स हैं उस पर जाके इन्फॉर्मेशन लें। डॉक्टर अग्रवाल, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी क्योंकि इस वक्त हम भारत में भी नंबर ऑफ पेशेंट्स बहुत देख रहे हैं, 298 इनकी संख्या पहुंच चुकी है, तो ऐसे में मुझे ये समझाइए कि भारत में अभी आप कोरोना वायरस की क्या स्थिति देख रहे हैं, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि सेकेंड या थर्ड स्टेज में इस वक्त ये इंडिया में है, कैसे देखते हैं आप?
अभी की जो स्थिति है उसमें रोमिता जी ये बात तो साफ़ है कि अगर हम ट्रेंड देखें जो चाइना का था और इटली का था, वीक थ्री एंड वीक फोर में एक सुनामी जैसा इंडिया में भी एक्सपेक्टेड है।
हम्म।
और इसीलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्राइम मिनिस्टर में जगह जगह पे लॉकडाउन जैसी स्थिति उन्होंने पैदा की है ताकि Social Distancing हम बना सकें। कोई भी चीज़ जो अभी तक कारगर सिद्ध हुई है इन्फेक्शन को रोकने के लिए वो सिर्फ Social Distancing है, साथ ही साथ हैंड वॉश और मास्क का यूजेज है। अभी अभी जैसे अपन बात कर रहे थे कि अगर आपके पास मास्क नहीं है, Social Distancing, डिस्टेंसिंग उसमें से बेस्ट है और फ्रिक्वेंट हैंड वॉश चाहे हम सैनिटाइज़र से यूज़ करें चाहे सोप वाटर, दोनों ही इक्वली इफेक्टिव है। ये चीज़ का जैसे कि अभी आपने कहा कि फेज़ थ्री फेज़ फोर में हम पहुंच सकते हैं, अगर इतनी सुनामी आती, जो चिंता का विषय है वो ये है हमारे यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर। सरकारी डेटा के हिसाब से अगर हम बात करें तो देश में टोटल आईसीयू बेड जो है वो करीब करीब सत्तर हज़ार आईसीयू बेड हैं। और अगर हम ये मान के चलें बाकी देशों की कंपैरिजन में जो rate of infection corona virus का है, अगर मैं 130 करोड़ की जनसंख्या में 10 परसेंट भी रेट ऑफ इन्फेक्शन मानूं तो करीब करीब 13 करोड़ लोग इन्फेक्शन हो सकता है और उसमें कितने लोगों को हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत है, मोटा सा 10 परसेंट आप ले सकते हैं। अगेन उसमें से कितने लोगों को आईसीयू की ज़रूरत है, again you can take approximately ten percent. हमारे पास उतने बेड ही नहीं है, हमारे पास उतना इंफ्रास्ट्रक्चर है ही नहीं। हमें इस बात को जानना बहुत ज़रूरी है कि अगर हम इसे नॉर्मल लें कि नहीं भाई कोई बात नहीं है, कोरोना है, सरकार ने रूल लागू किया है, जनता कर्फ्यू लागू किया है, मैं इसे इतना कम सीरियसली नहीं लेता, ये बहुत गलत होगा। सुनामी इज इन पाइपलाइन, कभी भी भारत में कोरोना का सुनामी आ सकता है।
चलिए, तो अभी जो स्टेज है भारत में उसके बारे में डॉक्टर अग्रवाल बता रहे थे कि जो थर्ड या फोर वीक है उसमें नंबर ऑफ पेशेंट्स में इजाफा हो सकता है। और आपको जानकर काफ़ी हैरानी होगी कि 24 घंटे में 100 लोगों के इन्फेक्टेड होने की जानकारी भी अभी-अभी निकलकर सामने आई। अभी-अभी जब मैं चेक कर रही थी ये आंकड़े, तब ये चौंकाने वाली चीज़ जो है वो सामने आई। डॉक्टर मल्होत्रा, जिस तेज़ी से ये वायरस लोगों को अपना शिकार बना रहा है, इन्फेक्ट कर रहा है, ऐसे में ये समझाइए कि ये वायरस, जिस हर एक वायरस का एक साइकिल होता है, तो इस वायरस का साइकिल कैसा है?
देखिए, इसका इंक्यूबेशन पीरियड लगभग चार दिन से लेके बारह से तेरह दिन तक होता है।
जी। हम्म।
दो दिन से बारह से तेरह दिन मान लें, और ऑन एन एवरेज लगभग पाँच दिन, लगभग पाँच दिन के अंदर इन्फेक्ट होने के बाद ये अपने सिम्टम्स प्रेजेंट करने लगता है।
जी।
इसका प्रेजेंटेशन रूटीन सर्दी, खांसी, ज़ुकाम इसके साथ ही होता है। इसमें रनिंग नोज, ज़ुकाम थोड़ा सा कम होता है, खांसी होने की संभावना ज़्यादा होती है, सूखी खांसी ज़्यादा होती है। चिंताजनक विषय तब आता है जब खांसी बुखार के साथ साथ सांस भी फूलने लगती है। सो ये लगभग पाँच दिन बाद जब आपको सिम्टम्स चालू होते हैं तो वही आज के सिनेरियो में एक अलार्मिंग टाइम होता है जब आपको टाइमली अपने डॉक्टर को विजिट करना चाहिए, क्योंकि ये जब सर्दी ज़ुकाम खांसी कब अपना भयावह रूप ले ले, सांस फूलने लगे और तब हम डॉक्टर के पास जाएं तो हमारा टाइम वेस्ट हो चुका होता है।
ट्रीटमेंट स्टार्ट अर्ली स्टेज पे हो जाए, हम सिम्टम्स को टाइम से कनेक्ट कर लें, क्योंकि इसमें सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट ही सबसे इंपॉर्टेंट ट्रीटमेंट है। सो टाइमली डॉक्टर को विजिट करना इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है। साइकिल सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आप जब इन्फेक्ट इन्फेक्ट होते हैं उसके बाद ऑन एन एवरेज पाँच से छः दिन बाद आपको सिम्टम्स आ जाते हैं।
बिल्कुल। डॉक्टर मल्होत्रा, अभी थोड़ी जो स्थिति है वो ऐसी है कि अगर किसी को नॉर्मल फ्लू भी है जिसमें सर्दी खांसी के लक्षण होते हैं, तो वो इंसान भी काफ़ी पैनिक कर जा रहा है कि कहीं वो इस वायरस से इन्फेक्टेड तो नहीं है। तो क्या उसे एक पाँच दिन का समय लेना चाहिए या सर्दी खांसी जैसी महसूस होती है वैसे वो डॉक्टर के पास पहुंचे?
नहीं नहीं, ये आ, मैं ये कहूँगा कि ये एक अच्छी चीज़ है कि एटलीस्ट हम अवेयर हैं।
जी।
इसको शायद हम पैनिक ना बोलें, इसको हमारी सोसाइटी की अवेयरनेस हम बोल सकते हैं कि आज उनको ये सिम्टम्स आ रहे हैं तो वो उस बारे में सोचना शुरू कर रहे हैं कि शायद ये चीज़ हो सकती है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो ये एक अच्छी चीज़ है, एटलीस्ट आप टाइम से रिपोर्ट करेंगे, वेट नहीं करेंगे। तो वेट करना तो एक अच्छा आइडिया नहीं है, बेटर है कि टाइमली रिपोर्ट करें एंड then चीज़ें स्पॉन्टेनियसली ठीक हो जाती हैं तो बहुत खुशी की बात है। बहुत कम परसेंटेज के लोगों में इसमें कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, लेकिन वो कॉम्प्लिकेशंस होने का हमें वेट नहीं करना है, टाइमली रिपोर्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है।
बिल्कुल, तो जितने जल्दी आप ये सारे सिम्टम्स महसूस करते हैं, देखते हैं, तो घर पर डॉक्टर बनने की बिल्कुल कोशिश ना करें, डॉक्टर के पास जाएं और अपना इलाज करवाएं। डॉक्टर त्रिवेदी, इस वक्त थोड़ी स्थिति ऐसी भी है क्योंकि आप भी बिल्कुल अवेयर होंगे, कुछ केसेस आए जहां पर छुपाने की कोशिश भी की गई, पब्लिक गैदरिंग्स में भी लोग शिरकत करते नजर आए। मैं यहाँ पर नाम नहीं लूँगी, लेकिन मुझे लगता है कि आप इशारा समझ गए होंगे। तो आप क्या समझते हैं कि अगर लोग ये समझते हैं कि वो इससे इन्फेक्टेड हो सकते हैं, बावजूद इसके वो डॉक्टर के पास नहीं जा रहे हैं या वो खुद को आइसोलेट नहीं कर रहे हैं, इसके पीछे क्या मानसिकता हो सकती है?
देखिए, इसके पीछे जो रोमिता सबसे बड़ी मानसिकता होती है वो डिनाइल की होती है। अगर हम कोरोना वायरस से इतर बातें करें दूसरी बीमारियों की, तो कई बार किसी को डायबिटीज़ भी हो रहा है, हाइपरटेंशन भी हो रहा है, या मैं बात करूँ डिप्रेशन भी हो रहा है, तो वो कहीं ना कहीं ये उसका अवचेतन मन ये एक्सेप्ट नहीं करना चाहता कि उसे वो समस्या है।
हम्म।
तो कई बार ये चीज़ें मैनिपुलेशन के तहत नहीं छिपाते हैं लोग, कई बार वो खुद ही एक्सेप्ट नहीं करना चाहते हैं, उन्हें प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा कि जैसे डॉक्टर अश्विनी ने बताया कि आप शुरुआती लक्षण आए तो सबसे पहले अपने चिकित्सक के पास जाके संपर्क करें और let him decide कि वो क्या बताते हैं। खुद से ये मान करके कि हमें क्या होगा क्या नहीं होगा, चीज़ों को छिपाना, बहुत सारे लोगों से मिलना कहीं ना कहीं भयावह स्थिति ला सकता है। तो आपकी एक नैतिक जिम्मेदारी बनती है, जैसा कि हम सबको पता है इसके दो ही रिस्क फैक्टर हैं। अभी फ़िलहाल या तो आपने कहीं पे किसी दूसरे देश की यात्रा करी हो जहां पर ये इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा हो, और दूसरा किसी ऐसे व्यक्ति के कांटेक्ट में आए हों। तो अगर ऐसा कुछ भी हुआ है तो आपकी नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि आप चिकित्सक के पास जाएं, उससे उचित सलाह दें कि उससे उचित सलाह लें कि आपको कितने दिन आइसोलेशन में रखना है, क्या-क्या प्रिकॉशन आपको रखने चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं एक नैतिक जिम्मेदारी बनती है आपकी सोसाइटी के प्रति ये समझते हुए कि हमें है इन्फेक्शन, हम कई लोगों को फैला सकते हैं, इसलिए इस मामले को बहुत इस मामले को बहुत गंभीरता से लें और अपने चिकित्सक के पास जाएँ। दूसरा ये है कि आप पैनिक की बात यहाँ पर काफ़ी तेज़ी से चल रही, तो वहाँ पर भी मैं कहना चाहूँगा विश्व स्वास्थ्य संगठन ने मीडिया के लिए भी गाइडलाइंस जारी करी हैं कि किस तरीके से इस खबरों का प्रचार, इन खबरों का प्रचार प्रसार किया जाना चाहिए, मुझे लगता है आजकल में ही वो गाइडलाइंस जारी हुई हैं। दूसरा, जिन लोगों को ये इन्फेक्शन है, जैसे आपने सुना होगा कि दिल्ली में एक घटना हुई, व्यक्ति ने खुद को नुकसान पहुंचा लिया, तो आप ऐसे कोई भी ग्रसित व्यक्ति को सीधा आप उसको स्टिग्मेटाइज नहीं करें, उसको रोमांटिसाइज नहीं करें, उसका महिमा मंडन नहीं करें कि वो कोविड नाइन्टीन फैमिली है, ऐसे शब्दों का उपयोग नहीं करना चाहिए। वो कोविड नाइन्टीन पर्सन है या इसका नाम ही कोविड नाइन्टीन रख दिया जाए, ऐसा करके भी उन्हें मजाक का विषय या महिमा मंडन का विषय नहीं बनाना है। वो एक ऐसे व्यक्ति हो सकते हैं जिनको कोविड नाइन्टीन है लेकिन वो कोविड नाइन्टीन नहीं है। इस तरीके से हमें उनकी रिस्पेक्ट का काफ़ी ख्याल रखना है, क्योंकि ऑलरेडी वो व्यक्ति काफ़ी परेशान सा हो है। ऐसे में अगर हम मजाक बनाते हैं तो ये बातें दिल को काफ़ी ठेस पहुंचाती हैं और ट्रिगर करती हैं। दूसरी बात यह है कि अगर आप इन्फेक्टेड हैं या आपको ऐसा लगता है कि आप कांटेक्ट में आए हैं तो बिल्कुल भी नहीं घबराएं। मैं जैसा पहला स्टेप है कि आप पूरी इन्फॉर्मेशन गैदर करें साइंटिफिक, और अपने चिकित्सक के पास, चेस्ट फिजिशियन के पास जा करके सलाह के अनुसार ही काम करें।
बिल्कुल, तो ये हमारी और आपकी नैतिक ज़िम्मेदारी है कि अगर इस तरह का कोई पेशेंट हमारे आजू-बाजू है तो हम इतना उसे एम्फेसिस ना करें, टारगेट ना करें और बहुत अच्छे से बिहेव करें। जैसे कि हम अन्य बीमारियों के लिए भी जब हमारे घर में कोई बीमार पड़ता है तो हम उसके साथ जैसा बिहेव करते हैं और ख्याल रखते हैं, वैसा ही करने की कोशिश करें।
हालांकि रोमिता, मैं यहाँ पे एक बात और कहना चाहूँगा कि अगर ऐसा लगता है कि आपके आसपास या अगल-बगल कोई भी व्यक्ति ऐसे देश से कहीं से यात्रा करके आया है, ऐसा कुछ सस्पिशियन, सस्पिशियस आपको लगता है, तो मुझे लगता है कि वहाँ पे आप असर्टिवली कह भी सकते हैं।
हम्म।
हो सकता है वो जागरूक नहीं हो, अगर उसके बाद भी वो ऑफेंडेड फील करे तो मुझे ऐसा लगता है कि जो सरकार ने कोई कॉल सेंटर या सहायता शुरू करी है वहाँ पर भी इन्फॉर्म करने में कोई गुरेज नहीं करना चाहिए, क्योंकि मामला ये काफ़ी गहरा हो सकता है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब आप इन्फॉर्मेशन गैदर करते हैं तो आप अपने आप को तो सावधान रखते ही हैं, लेकिन जब वो जानकारी आप किसी को पास ऑन करते हैं तो आप उससे भी जागरूक कर रहे होते हैं। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर आप अपने आसपास भी किसी ऐसे व्यक्ति को देख रहे हैं जो हाल ही में विदेश यात्रा पर गया है तो उसे आप ये इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं। डॉक्टर अग्रवाल, जिस तरह से यहाँ पे डॉक्टर सत्यकांत ने भी जिक्र किया कि एक व्यक्ति कई लोगों को भी संक्रमित कर सकता है, जिस तरह से इटली में भी आंकड़े मैंने देखे, वहाँ पर एक व्यक्ति दस हजार लोगों को इन्फेक्ट कर सकता है, इस तरह के आंकड़े सामने आए जो सचमुच में बहुत भयानक हैं। और इंडिया में इस तरह की कल्पना करना भी अपने आप में सोचने में मजबूर करता है कि अगर ऐसी स्टेज आई तो हमारी कम्युनिटी जहाँ पर सोशल गैदरिंग्स बहुत होती हैं, हमारा जो सोशल लाइफ है वो ऐसा रहा है कि मिलना जुलना चलता रहता है, काफ़ी भयानक स्थिति हो सकती है। ऐसे में आपसे ये जानूंगी कि सॉफ्ट टारगेट्स कौन-कौन हो सकते हैं इस वायरस के, इसके बारे में बताइए।
देखिए, इसके जो सबसे सॉफ्ट टारगेट्स हैं वो हाई रिस्क पॉपुलेशन है। जब हम हाई रिस्क पॉपुलेशन की बात करते हैं तो उसका बहुत क्लियर कट डेफिनेशन है। कोई भी व्यक्ति जो 60 साल से ऊपर है, पैंसठ साल से ऊपर है, या कोई भी व्यक्ति जिसे किसी अन्य प्रकार की गंभीर बीमारियाँ जैसे हार्ट का प्रॉब्लम है, डायलिसिस पे अगर वो पेशेंट है, शुगर की प्रॉब्लम है, तो ये सब high risk category of patient है। बच्चे हैं जिनकी इम्यूनिटी बहुत कम होती है, ये सब high risk category of patient है। अगर मैं टेस्टिंग की बात करूँ कि जो भी गाइडलाइंस है, हम जैसे जैसे कोरोना वायरस हम देखते जा रहे हैं वैसे वैसे हम उससे सीखते भी जा रहे हैं। पहले हमारे यहाँ पे जो गाइडलाइंस थी टेस्ट करने की वो बहुत लिमिटेड लोगों पे थी, पर अब उसको पांच कैटेगरी ऑफ लोगों पे उन्होंने गाइडलाइंस को किया है कि अब इन पांच कैटेगरी को आपको टेस्ट करना है, और जिसमें सॉफ्ट टारगेट जो आप कह रहे हैं या हाई रिस्क टारगेट जो आप कह रहे हैं, उन पेशेंट्स को अगर कहीं से भी आ, किसी भी कंफर्म पॉजिटिव कोविड केस के साथ एक्सपोजर है या उन्हें सिम्टम्स हैं, सिम्टम्स नहीं है एक्सपोजर है या सिम्टम्स है, दोनों ही कंडीशन में ऐसे मरीजों का टेस्ट करना अनिवार्य है।
हम्म।
ये सॉफ्ट टारगेट्स इसलिए भी बोले जाते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा मॉर्टेलिटी रेट, अगर हम इटली का फिगर उठा के देखें, सबसे ज़्यादा मॉर्टेलिटी रेट 60 प्लस के पेशेंट्स में ही है, तो ये बहुत सॉफ्ट टारगेट्स हैं। इसके अलावा प्रेग्नेंट वीमेन, जैसे कि हमने स्वाइन फ्लू में भी देखा था कि pregnant womens are very soft targets, किसी भी प्रकार के सीवियर वायरल इन्फेक्शन के लिए वो बहुत सॉफ्ट टारगेट्स होते हैं। तो ये तीन कैटेगरी ऑफ लोग हैं जो सॉफ्ट टारगेट इसके लिए माने जाएंगे।
चलो, तो ये तीन कैटेगरी जिस पर बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है अगर आप इस एज ग्रुप में आते हैं या ऐसी स्थिति में आते हैं तो यहाँ पर आपको खास ख्याल रखने की ज़रूरत है। डॉक्टर मल्होत्रा, क्योंकि हम अपने आप का खास ख्याल रखने की बात कर रहे हैं, ऐसे में हम बात करते हैं हमारे इम्यून सिस्टम की, और ऐसे में मुझे लगता है कि ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इस तरह के वायरस से लड़ने के लिए हमें अपना इम्यून सिस्टम कैसे स्ट्रॉन्ग करना है।
सो ये इम्यून सिस्टम एक जेनेटिक चीज़ है, इसको ऑल ऑफ ए सडन हम चेंज नहीं कर सकते, सबका अलग होता है। इम्पॉर्टेंट है कि अभी जो हम precautions ले सकते हैं बस उस पर ध्यान दें। Precautions इन द सेंस कि हम किसी और इन्फेक्शन को आने की दस्तक ना दें, अवॉइड करें भीड़ भाड़ में जाना, अवॉइड करें कॉमन रेस्टोरेंट्स में जाके खाना खाना, बाहर खाना खाना, जहाँ से कोई और इन्फेक्शन भी आपको कैच हो सकता है जो आपकी इम्यूनिटी को कम कर सकता है। कोई भी इन्फेक्शन हमारी इम्यूनिटी को फॉल करेगा। अगर हम हेल्दी हैं, हमें कोई इन्फेक्शन नहीं है, उस समय हमारी इम्यूनिटी हमारे बेसलाइन लेवल पर मेंटेन्ड है। वहाँ से उसको अपग्रेड करना डेफिनेटली बहुत ईजी नहीं है। कुछ चीज़ें रिकमेंड की जाती हैं कि आप कुछ अच्छे मल्टीविटामिन्स लेना चाहें तो वो ले सकते हैं। जिंक कंटेनिंग मल्टीविटामिन्स लें तो उससे इम्यूनिटी थोड़ी सी बिल्डअप होती है। विटामिन सी खाएं उससे इम्यूनिटी डेवलप होती है। ये लेकिन ये चीज़ें इन जनरल आपकी इम्यूनिटी को all of a sudden pickup नहीं कर सकती। मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आप आज की सिचुएशन में अपने आप को इस तरह से प्रोटेक्टेड रखें कि कोई और इन्फेक्शन आपको कैच ना हो जाए जो आपकी इम्यूनिटी को फॉल कर दे और आप सेकेंडरी इन्फेक्शन कोरोना का कैच कर लें।
कोरोना एक ऐसा इन्फेक्शन है जो कि बहुत लोगों को होता है और लोग रिकवर भी हो जाते हैं इससे, लेकिन हम इसमें कॉम्प्लिकेट ना हो जाएं because of some other problem, कोई और रीज़न जिसकी वजह से हमारी इम्यूनिटी फॉल हुई है, वहाँ से हम इस इन्फेक्शन में सिवियरिटी के लेवल पे ना चले जाएं, वो देखना सबसे इंपॉर्टेंट है।
हम्म।
हमारी बेसलाइन इम्यूनिटी को मेंटेन करके रखना है। अभी हमें कोई और इन्फेक्शन, कोई और प्रॉब्लम ना हो, इसके बारे में बहुत सोच के रखना है।
बिल्कुल, तो ये इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग करने का यहाँ से मतलब यही है कि आप अपने आप ऐसी सावधानियां बरतें ताकि आप अपने आप को इस वायरस से बचा सकें। और बार-बार हम यही कह रहे हैं, बंसल न्यूज़ आपसे ये अपील कर रहा है कि कोरोना वायरस से डरने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको सावधानियां रखनी है। इसके बारे में सही जानकारी आप अगर रखते हैं तो आप इस वायरस से अपने आप को बचा सकते हैं। इस पर लगातार हम चर्चा कर रहे हैं, हमारे साथ डॉक्टर का स्पेशल पैनल मौजूद है। यहाँ पर एक छोटे से ब्रेक के लिए हम रुक रहे हैं, जल्द लौटते हैं, आप कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए हमारी ये खास पेशकश।